देखिए, एक शब्द है तकरार करना। तो इस वीडियो में तकरार करना को इंग्लिश और हिंदी में क्या बोलते हैं जानेंगे, एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं शब्द को। देखिए, समझिए, तकरार करना को हम कई अर्थ और मतलब में प्रयोग करते हैं। सबसे पहला तो अर्थ और मतलब होता है तकरार करना का बहस करना, झगड़ा फसाद करना, तर्क वितर्क करना, दलील देना, वादानुवाद करना, विवाद करना, बखेड़ा खड़ा करना, बखेड़ा करना, क्रोध से झगड़ना। और दूसरा अर्थ और मतलब होता है बार बार दोहराना, मतलब किसी चीज़ को बार बार जब दोहराते हैं तो उसको हम बोलते हैं तकरार करते हैं। इंग्लिश में तकरार करना को बोलते हैं argue, debate, dispute, discuss, contend, moot, take up, quarrel या repeat, मतलब दोहराना। चलिए एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि तकरार करने से कुछ नहीं होगा, मुझसे काम की बातें करो। मतलब इंग्लिश में there will be no use of arguing, talk to me about something which is useful. दूसरा एग्जाम्पल है कि वो दोनों पति पत्नी हैं और उन दोनों में तकरार भी है और प्यार भी है। मतलब इंग्लिश में they are husband and wife and they both have disputes and love. ठीक है, तो उम्मीद आपने तकरार करना शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.